जी।
तमजीद अहमद साहब, एस एन सिंह जी कह रहे थे कि मसला ये है कि फेविकोल एक्सपायर कर गया, क्या अब कितना भी लगाओ डब्बा चिपकेगा नहीं। स्थिति बताओ, ममता को ऐसा बोलने की क्या जरूरत थी? बोले तीनों बवाली हैं, हुड़दंगी हैं, मवाली हैं, बवाली हैं, वो तो बोलते हैं एक सांस में है। बोले कौन कौन? बोले भाजपा, कांग्रेसी और लेफ्ट वाले, तीनों। सब क्या चल रहा है? नहीं, तब इस बात में वजन अपने आप खत्म हो जाता है। आप चाहे कितनी जोर से चिल्लाओ माइक पर कि हम सब एक हैं, जनता देख रही नीचे जूता चल रहा है, एक कैसे मान लेगी? तमजीद जी, आज मैं वृंदा कारंत को भी सुन रहा था, वो ममता बनर्जी को भाजपा से ज्यादा पानी पी पी कोस रही थी, वो भी अलायंस में है।
देखिए अमिताभ जी, जी देखिए अमिताभ जी,
जी जी,
देखिए अमिताभ जी, राज्य स्तर पे जाहिर सी बात है कि दो अलग अलग पार्टियां, तो निश्चित रूप से आपको इस तरह के बयान आपको देखने को मिलेंगे।
तो गाली गलौज भी करेंगी क्या अलग अलग पार्टियां हैं तो?
आ रहा हूं मैं उसी पे आ रहा हूं। अब आप देखिए, अब आप एक छोटा सा एग्जाम्पल लीजिए।
जी जी
ओम प्रकाश राजभर ने योगी जी और मोदी जी को क्या क्या नहीं कहा, मतलब इतनी भद्दी भाषा का इस्तेमाल करना, आपने राजनीति में शायद ऐसी भाषा का इस्तेमाल नहीं किया होगा।
जी ठीक।
भारतीय जनता पार्टी ने बिना किसी लाज, बिना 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 किसी लोक लाज के, बिना किसी चीज को देखे हुए सीधे सीधे ओम प्रकाश राजभर को गले भी लगाया और पूरी की पूरी पार्टी को घोसी चुनाव में सरेंडर भी कर दिया उनके सामने। वो अलग बात है कि बुरी तरीके से हार गई। तो राजनीति में जैसे भारतीय जनता पार्टी ने,
नहीं, एक प्रश्न है भैया तमजीद भाई, एक एक मिनट, एक एक सेकंड रुक जाइए, फिर बोल दीजिएगा, एक सेकंड। पहले किसने क्या कहा, सब तरफ उदाहरण है, आपकी तरफ वाले भी, उनके राजभर वाले भी, ठीक। मैं कह रहा हूं आज का बताओ, जो गठबंधन में हो और जूतों में दाल बांट रहा हो, ऐसा बताओ। मैं तो इसकी चिंता कर रहा हूं। आज राजभर से बुलवा दो और फिर राजभर गठबंधन में रह ले पांच मिनट। अगर आज राजभर ऐसा बोले जैसा पहले बोले थे और रह ले, ममता बनर्जी आज आपको मार रही है थप्पड़, ये मैं चिंता कर रहा हूं।
नहीं नहीं ठीक बात है, मैं समझ गया।
आज तो एकनाथ आज तो एकनाथ शिंदे और भाजपा में गाली गलौज नहीं हो रही, नहीं हो रही ना। चंद्रबाबू नायडू और भाजपा में गाली गलौज नहीं हो रही, वो भी अलग अलग पार्टियां हैं सब, नहीं।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है साहब जी, ऐसा नहीं है। बड़े बड़े घटक दल भारतीय जनता पार्टी को छोड़ के चले गए।
अरे आज मैं हम भाई मैं हम ऐसे बस नहीं कर रहा, मैं सवाल क्या पूछ रहा हूं, जवाब क्या दे रहा हूं। मैं कह रहा हूं आज जो इन्हें एक मिनट आप फिर से सुन लो ताकि आप भ्रम भटको नहीं। आज जो लोग एनडीए में या इंडिया गठबंधन में हैं, कागज पर जिनका नाम लिखा है इंडिया एनडीए में, जो बताइए जो लोग एनडीए के लिस्ट में हैं वो भाजपा को गाली दे रहे हैं क्या?
नहीं देते परेशानी
आपके यहां सवाल ही इसलिए खड़ा हुआ कि वो लिस्ट में है, वो गाली दे रहे हैं।
अमिताभ जी बात
तमजीद अहमद जी,
आप बात मैंने सुन लिया। आ, आप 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 आपने
जी
आपने हम लोगों की हालत वो कर रखी है अमिताभ जी कि हेड आया मैं जीता और टेल आया तुम्हारे।
जी
आप हमेशा कांग्रेस पार्टी को ब्लेम करने के लिए हमेशा इतिहास को कोट करते हो। अब आज आप मुझसे पूछ रहे हो कि बीस तारीख को बताओ कि भारतीय जनता पार्टी ने किस कि, किस दल ने किसको क्या कहा। कौन कह सकता है अमिताभ जी इस तरह की बातें? आपको कोई चीज अगर मैं बोल रहा हूं तो इतिहास के आईने से ही तो भारतीय जनता पार्टी को मैं आईना दिखा सकता हूं।
मतलब ना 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 मैं, अरे भाई मैं
अब आप मुझसे अगर ये पूछोगे कि बीस तारीख को बताओ, बीस तारीख को बताओ तमजीद जी कि आप बीस तारीख को आपको बताना पड़ेगा किस घटक दल ने भारतीय जनता पार्टी को क्या कहा, तो ये सवाल अपने आप में आप जैसे वरिष्ठ पत्रकारों के ऊपर शोभा नहीं देता है।
नहीं, ठीक ठीक
आप न जाने कितना इतिहास को कोट करते हैं कांग्रेस पार्टी को ब्लेम करने के लिए, इतिहास को कितना कोट करते हैं आप खुद जानते हैं।
ठीक है तमजीद भाई, आ गई आपकी बात, ठीक है, स्वागत जी, बिल्कुल। आप इतिहास नहीं भूगोल भी बताइए।
और मैं इतिहास को कोट कर रहा हूं तो आप भारतीय जनता पार्टी के आप आप मैं आप आज मैं इतिहास को कोट कर रहा हूं, आज मैं इतिहास को कोट आज मैं इतिहास को कोट कर रहा हूं तो आपको बुरा लग रहा है।
स्वागत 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 स्वागत, हाँ ठीक है जी, कर दिया, मैं मैंने आपकी बात मान ली, आपने कर दिया, बड़ा अच्छा किया। आप रुक जाइए। तमजीद अहमद मेरा प्रश्न नहीं समझे, आप रुक जाइए, आप बीच में रनिंग कमेंट्री नहीं।
एक तरफा बातें मत कीजिए अमिताभ।
तमजीद अहमद मेरे प्रश्न नहीं समझे। मैंने पूछा दो गठबंधन है देश में, एक इंडिया गठबंधन, एक एनडीए गठबंधन। आपस में एक दूसरे को गाली गलौज करके और कुर्ता फाड़ होली खेलने वाला जो दृश्य है, क्या अतीत में तो भारत में सब सबको गाली दे चुके, तो जापान से थोड़ी नेता लाएंगे हम, सब सबको दे चुके गाली, कोई बचे नहीं है बिना गाली के भैया। वो तो हम उठा ही नहीं रहे विषय। हम तो आज सिर्फ इतना निवेदन कर रहे हैं कि ममता बनर्जी ने आज कहा कि रामू श्यामू और बामू ये तीनों हुड़दंगी हैं, बवाली हैं। क्या अब वो इंडिया गठबंधन की प्रमुख नेता हैं। अशोक जी मैं ये पूछ रहा हूं, क्या ऐसा दृश्य दूसरे गठबंधन में है? जूतों में दाल अगर बट रही है तो प्रश्न नहीं खड़ा होगा।
अमिताभ जी देखिए, जो मोदी सरकार है इसने दस सालों में कल्चर ऑफ साइलेंस डेवलप किया है।
जी
कल्चर ऑफ साइलेंस, जो बोलेगा उसके घर ई डी पहुंच जाएगी, जो बोलेगा उसके घर इनकम टैक्स के छापा पड़ जाएगा। विपक्ष के साथ साथ इन्होंने अपने साथ रहने वाले जो भी पार्टियां हैं उनको भी ई डी और सी बी आई I T से थ्रेटनिंग करके रखा, उनको धमका के रखा, बोलना मत बेटा, बोलोगे तो अंदर जाओगे, और अगर चुपचाप रहोगे तो मलाई थोड़ा बहुत छीटा उटा पड़ जाएगा तुम्हारे ऊपर। तो ये माहौल है वहां पे। हमारे यहाँ क्या है कि डेमोक्रेसी है अमिताभ भाई, हमारे यहाँ फ्रीडम ऑफ स्पीच है अमिताभ भाई, तो हमारे यहाँ लोग अपनी बात कह ले जाते हैं, ये बेसिक अंतर है और इसके अलावा और कोई बात नहीं है जो आप सुनना चाह रहे हैं।
जी ठीक जी। अशोक भाई एक प्रश्न था छोटा सा, फिर मैं एस एन सिंह के पास जाऊंगा।
अभी
आपके यहां तो सब लोग बोल रहे हैं, आप लोग तो डरने वाले हैं नहीं, बहादुर लोग हैं, तो आप लोगों के यहाँ ई डी सी बी आई नहीं गई, अभी जेल भी नहीं भेजा किसी को?
आप कह रहे हो कि ऐसा कल्चर डेवलप कर दिया कि जो बोलेगा वो जेल जाएगा।
देखिए, बिल्कुल बिल्कुल।
फिर जी
अगर देखिए अमिताभ जी, अगर हमने, हमारी पार्टी ने या हमारे नेता ने जो भी अगर कुछ ऐसा घोटाला है तो फावड़ा कुदाले घूम रहे थे ना।
हाँ, मतलब घोटाले वाले जेल जाएंगे, मैं यही आपसे कहलवाना चाह रहा था।
सुनिए, नहीं नहीं,
मतलब घोटाले वाले जेल जाएंगे तो जाना चाहिए, घोटाले वाले जेल क्यों नहीं जाएंगे, जाना भी चाहिए।
सुन लीजिए सुन लीजिए अमिताभ भाई, अमिताभ भाई ये बताइए कि भारतीय जनता पार्टी में एक भी घोटालेबाज नेता नहीं है,
नहीं, आप जेल भेज देना, आप सरकार में आओ तो, आप सरकार में आओ तो आप जेल भेज देना,
एक भी घोटालेबाज नेता नहीं है, मनी लॉन्ड्रिंग नहीं हो रही वहां पे।
ठीक है। अशोक यादव जी अभी रुकना होगा, मैं एस एन सिंह जी के पास चलूं। मैं तो कहता हूं, एक बार नहीं कहा मैंने, बात सौ दफे कही होगी, लेकिन विपक्ष के नेता भी, जहां आपकी सरकार है वहां बीजेपी के पांच सौ कार्य नेताओं को रोज जेल भेजो। क्या रोज सवेरे दस बजे दफ्तर में जाओ और पांच सौ नेता बुक कर दो और बीस लाठी मारो इनके। कर रहे हैं क्या आप? नहीं ना, फिर गाल क्यों बजा रहे हैं? कर रहे हैं आप? नहीं ना, फिर गाल क्यों बजा रहे हैं? बंगाल में तो ममता जी के शासन है, पंजाब में अरविंद केजरीवाल की पार्टी की शासन है, इंडिया गठबंधन का, कर्नाटक में सिद्धिरमैया है, बोम्मई को जेल भेज दिया। अरे किस मुंह से भाई आप लोग बोल रहे हो? सुधेंद्र शुभेंदु को जेल भेज दिया ममता ने। नहीं अभी नहीं आएंगे अशोक जी ना, गलत बात करते हो आप लोग। सिद्धरमैया ने कितनों को जेल भेज दिया? वो कह रहे थे चालीस परसेंट की सरकार, कहते थे ना। अब चालीस परसेंट में चालीस लोगों को भी जेल नहीं भेजा, आपकी बात तो कौन भरोसा करेगा? क्यों करेगा भरोसा भैया? और आप खुद कह रहे हो कि हम ईमानदार है इसलिए हमको नहीं पकड़ा, इसका अर्थ है जो बेईमान थे वो पकड़े गए, तो बेईमान को तो पकड़ा ही जाना चाहिए, उसके तो बीस लाठी नहीं चालीस लाठी पड़नी चाहिए। क्या उस आप लोग इसलिए दुखी है कि बेईमान को भी क्यों पकड़ा जा रहा है? तब तो मैं आपके साथ नहीं खड़ा हो सकता। अगर किसी की दुख इसलिए है कि बेईमान को पान खा के घूमने की छूट क्यों नहीं दी जा रही है लोकतंत्र में, मैं इसके साथ नहीं खड़ा हो सकता। नहीं, आप बेईमान है, आपको जेल जाना चाहिए, ईमानदार होंगे छूट जाएंगे, क्या समस्या है? आप ये कहो हम कुर्ता पहनते हैं इसलिए हम जेल नहीं जाएं, तो जो कमीज पहनता है वही जेल जाएगा। माफ करिए, जेल का दरवाजा और चौड़ा करिए ताकि उसमें अधिक और अधिक नेता समा पाए। एस एन सिंह जी, samajwadi party कह रही है कि भाजपा ने ऐसा माहौल क्रिएट कर दिया है कि जो बोलेगा सो जाएगा, इसलिए चुप रहो।
अमिताभ जी,
तो उनके मुताबिक तो मलाई का छींटा बहुत आ भी सकता कभी सोमवार मंगल बुध कभी।
अमिताभ जी, जो बात आपने कहा, जो इस सवाल का जवाब आपने दिया अशोक जी का, ये सवाल जो है आदरणीय akhilesh yadav जी विधानसभा में किए थे।
जी,
उन्होंने कहा कभी हमारी भी सरकार आएगी तो हम आपको बख्शेंगे नहीं, और उसका जवाब विधानसभा में ही हमारे पूज्य योगी आदित्यनाथ जी दिया था कि हम इस नाते अपराधियों को छोड़ दें कि हम आपके अपराधियों को छोड़ दें और आप हमारे अपराधी को छोड़ दें, ये ऐसी
नीति नहीं चलेगी। अगर हमारा कोई अपराध करता है और कहीं पे भी आपकी सरकार हो, निश्चित तौर पे उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, पहली बात। दूसरी बात, मुझे लगता है कि आदरणीय स्वर्गीय मुलायम सिंह साहब अशोक जी के बड़े नेता रहे हैं और उन्होंने ही खुद कहा था कि ई डी और सी बी आई के दुरुपयोग से डराकर हमसे समर्थन लिया जा रहा है। और उसके बाद akhilesh yadav जी ने भी बयान दिया था, आप देखे होंगे दो हज़ार उन्नीस के।
तो वो डरे क्यों? जिसको जो राजनीति में आए उसको डरना नहीं चाहिए, और जो डरे वो राजनीति में क्यों आए?
अब देखिए अमिताभ जी,
वो कोल्ड स्टोरेज खोल ले।
अमिताभ जी देखिए, हमारे तमजीन भैया ने कहा, मैं तमजीन भैया को ये जरूर बताना चाहूंगा कि राजनीति में जब कोई हमसे दूर जाता है तो हम बीस कमियां उसकी निकालते हैं, नजदीक आता है तो हम निश्चित तौर पर उसकी बड़ाई करते हैं।
जी
आम आदमी पार्टी आपकी हजारों कमियां निकालती थी, आपको गाली गुप्ता देती थी, आपके भ्रष्टाचार को लेकर चार सौ पेज का रिपोर्ट कार्ड लक्ष्मीनगर थाने में जमा की। ममता बनर्जी ने जब पार्टी बनाया उन्होंने भी कांग्रेस के खिलाफ बहुत सारा किया। बाला साहब ठाकरे ने यहाँ तक कहा कि अगर राष्ट्रवाद की विरोधी कोई पार्टी है तो वो कांग्रेस पार्टी है। निश्चित तौर पर जब उसके साथ जाएंगे, जो बहुत ही अच्छा आपका प्रश्न था, जब आप उसके साथ रहेंगे तो पूरी विचारधारा को लेके साथ रहेंगे ना, उस समय तक तो वो ठीक होना चाहिए। फिर भी हम कह रहे हैं कि राजनीति में नफा नुकसान देखकर लोग जाते हैं। इसमें क्या है अमिताभ जी, सब लोग ये जान गए हैं कि दो हज़ार चौबीस में भी मोदी जी की पूर्ण बहुमत की सरकार बन रही, क्योंकि मोदी जी ने जो गारंटी दिया उसको पूरा किया और जनता का विश्वास मोदी जी पर है। अब हो क्या रहा है, samajwadi party को लग रहा है अगर हम कांग्रेस के साथ चले गए तो हमने सर्जिकल स्ट्राइक किसके खिलाफ किया है, हमने वोट किसका आ, लिया है, तो वो कांग्रेस के वोट को लिए हैं। ममता जी को भी यही लग रहा है कि अगर कांग्रेस को हम कहीं बढ़ा दिए तो जिन वोटों को हम लेकर अपनी एक पार्टी बनाए वो पुनः कांग्रेस में चली जाएगी। तो ये सारी लड़ाई एक तो अपने अपने भ्रष्टाचार को छिपाने का, अपने अपने परिवार को बचाने का है। नहीं तो क्या ये पार्टियां राज्य में या केंद्र में राज नहीं की, सभी लोगों ने राज किया। हमारे मित्र अशोक जी कह रहे थे, एक दस सेकंड बोल के मैं अशोक जी को वो करता हूँ।
ठीक जी जी
हमारे मित्र अशोक जी कह रहे थे उत्तर प्रदेश में सात सात सौ दंगे होते थे अमिताभ जी, और चार सौ दंगे का मेन कारण ही था पूरी शिद्दत से सरकार उन अपराधियों के साथ खड़ी हो जाती थी। मुजफ्फरनगर के मऊ के मेरठ में जो दो लड़कियां दिन में उठाई गई, अतीक अहमद मदरसे से जिन लड़कियों को उठाया, आकर नोएडा में किसी I S को पीटा, सब में यादव सिंह के लिए हाईकोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाना, अपराधियों को छोड़ना, जो आतंकवादी वाराणसी में, अयोध्या में, रामपुर में विस्फोट दिलाता है, भाईचारा निभाना, ये सारा कार्य आपने किया। इस नाते जनता जनार्दन ने आपका साथ छोड़ा। मैं तो यही कहूंगा, जितना गाली आप मोदी जी को देने में समय अपना व्यतीत कर रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को, उतना ही मेल जोल आप करिए और हमें कोई फर्क इसलिए नहीं पड़ेगा कि हम जनता के बीच में जा रहे हैं और हम ये कह रहे हैं संगठन करे चलो और भारत के लिए कार्य करें।
जी ठीक जी। अरविंद जी, रिश्तेदारी से पहले धुआंधार गाली गलौज हो कोई दिक्कत नहीं, ठीक।
जी
फिर ब्याह हो गया, रिश्तेदारी हो गई, जब तक ब्याह में रहो तब तक गाली गलौज से तो बचो, फिर छुटौती हो जाए फिर गाली गुप्तार करो बिल्कुल अखंड, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन जितने समय तक आप एक बंधन में हैं उतने समय तक तो शालीन रहो। सारी बहस तो इसी बात की है।
बिल्कुल
वो कह रहे ना हम गठबंधन में भी हैं और गाली गलौज के बंधन में भी रहेंगे।
बिल्कुल। देखिए, अभी मैं samajwadi party के नेता को सुन रहा था और कांग्रेस के जो यहाँ प्रतिनिधि बैठे हैं उनको भी मैंने सुना। ये कह रहे थे कि हमारे वहाँ लोकतंत्र है और हमारे यहाँ फ्रीडम है। देखिए, लोकतंत्र और फ्रीडम की भी एक सीमा होती है। दल के अंदर कैसे बात की जाती है और दल के बाहर के व्यक्ति से कैसे बात की जाती है, इसका एक तरीका होता है, इसकी एक कार्य पद्धति होती है। आप दल के बाहर का दूसरे के दल का है तो सार्वजनिक रूप से आलोचना कर सकते हैं, लेकिन आपके दल में है तो इंटरनल मीटिंग्स में आप आलोचना करेंगे, उसकी उसकी आलोचना चौराहे पर नहीं होगी। और ये नहीं होगा अशोक जी कि बाप बेटे को पार्टी से निकाल दे और बेटा बाप को पार्टी को निकाल दे और एक दूसरे को कोसे और जनता या पत्रकार कोई प्रश्न पूछे तो आप कहें नहीं भाई हमारे यहाँ तो लोकतंत्र लागू है। अशोक जी याद है ना, मुलायम सिंह जी ने बर्खास्त कर दिया था अखिलेश जी को और अखिलेश जी ने बर्खास्त कर दिया था मुलायम सिंह जी को सार्वजनिक मंच पर। तो ये ये लोकतंत्र का कोई पैमाना नहीं होता है। यदि आप गठबंधन में नहीं है, दूर दूर है तो जम के आलोचना करिए, लेकिन इंटैक्ट गठबंधन आपने बनाया हुआ है, फेविकोल से चिपका हुआ है, तो फिर ये लोक रीति है कि कोई आपस की बुराई है तो उसको आप घर बैठकर सुलझाइए, घर के अंदर सुलझाइए।
जी
पति पत्नी के बेडरूम की जो बातें हैं उसकी उसकी चर्चा चौराहे पे नहीं हो सकती है। और ये तर्क नहीं दिया जा सकता है कि हमारे यहाँ बातचीत की फ्रीडम है, लोकतंत्र की फ्रीडम है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है। आज़ादी की भी अपनी सीमाएं होती हैं, अपनी मर्यादाएं होती हैं। मुझे लगता है विपक्ष अपनी मर्यादाओं का पालन नहीं कर रहा है।
ठीक जी। तमजीद साहब, हम लोग फिर उत्तर प्रदेश पर लौटते हैं। आ, कहा जा रहा है कि मुरादाबाद, बिजनौर और बलिया, इन तीन सीटों पर पेच फंसा है, ऐसी खबरें आ रही हैं। क्योंकि जो सत्रह सीटें दी हैं akhilesh yadav ने ऑफर की हैं, उनमें ये सीट शामिल नहीं है।
तमजीद जी।
कहीं अमिताभ जी कहीं कोई पेच नहीं फंसा हुआ। एक चीज तय हो चुका है दोनों गठबंधनों में कि अस्सी की अस्सी सीटों पे इंडिया घटक दल लड़ेगी।
जी
ठीक है, एक दो सीटों पे थोड़ा बहुत इधर उधर प्रत्याशी का यहाँ वहाँ कुछ हो सकता है, लेकिन ये कोई बहुत बड़ा मसला नहीं है जो सुलझाया ना जा सके। और हम लोग तो उस स्तर पे पहुंच चुके हैं जहाँ पे बहुत जल्द हो सकता है आज या कल में फाइनल डिसीजन ले लिया जाए। वही आप भारतीय जनता पार्टी की हालत देख लीजिए, अभी ये तय ही नहीं कर पाया कि सीट जो राजभर जी ने मांगा है उसमें से दस देंगे कि ग्यारह देंगे, वो तय नहीं कर पाया। निषाद निषाद राज पार्टी ने जो मांगा है इनसे बीस सीट अभी तय नहीं कर पा रहे कि कितने सीट देंगे। अनुप्रिया पटेल जी ने कम से कम पंद्रह सीटों की मांग कर दी है, तो कैसे इन सीटों का बंटवारा करेंगे भारतीय जनता पार्टी, ये भी तय नहीं कर पा रही है। लेकिन दुर्भाग्य है कि वो चीजें जो चौराहे पे दिख रहा है, ये घमासान ना तो राजनीतिक विश्लेषक जी को दिख रहा है ना तो आपको दिख रहा है।
जी
ये दुर्भाग्य है अमिताभ जी कि इतना बड़ा घमासान मचा हुआ है इंडिया घटक दल पे कि अभी ये तय ही नहीं कर पा रहे कि ये कितनी सीटें किसको देंगे।
ठीक जी जी ठीक। तमजीद भाई अभी रुक जाइए, आपने हमसे भी हमको भी लिया बीच में, इसलिए तो फिर हमें बीच में ना लिया करो, हमें बीच में लोग मुझे उत्तर देना पड़ेगा।
भाई हमारे में तो कम से कम आज हम लोग, अमिताभ जी सुन लीजिए भाई, तो देखिए अमिताभ जी मुझे बड़ा दुख होता है।
बोलो भैया जी, कहो बोलो।
नहीं आप बोल लेने दीजिए अमिताभ जी, मैं समझ सकता हूँ आपकी पीड़ा, लेकिन उस पीड़ा के साथ हमें उसमें हिस्सा मत बनाइए। आप हमारी बात सुन लीजिए, जैसे उस दिन आपको हम बहुत प्यार से सुनते हैं।
अच्छा, आप मुझे हिस्सा बनाएंगे और फिर खुद खुद पर भागना चाहेंगे, ये कैसे होगा?
नहीं हिस्सा क्या हिस्सा है आप अमिताभ जी, आप हिस्सा है, आप हिस्सा है लोकतंत्र।
चलिए आप बोल लीजिए, फिर हम आपको उत्तर देंगे। जी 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 ठीक है
जी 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 मैं बता रहा हूँ ना, तो आप इस चीज को आप कम से कम हमारे लोकतांत्रिक अधिकार को हनन मत कीजिए, बोलने दीजिए।
जी, बिल्कुल ठीक
आपका तो लोकतांत्रिक अधिकार का हनन हो गया है। हमारे राजनीतिक विश्लेषक जी बैठ के बात कर रहे थे कि पति पत्नी पति पत्नी का मामला होता है क्या राजनीति करना? ठीक है, आप लोग लोकतांत्रिक अधिकार का आपका हनन हो गया होगा, हमारे पार्टी के अंदर नहीं हुआ है।
ठीक
आप नहीं बोल पा रहे भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, वो आपकी मजबूरी हो सकती है, कांग्रेस पार्टी की मजबूरी नहीं है। कांग्रेस पार्टी भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ बोलेगी, आप गलत करोगे आपके खिलाफ बोलेगा, अमिताभ जी गलत करेंगे अमिताभ जी के खिलाफ बोलेंगे।
ठीक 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 है
और क्यों नहीं बोलेंगे भाई? जिस तरीके से तरफा आप लोग बातें करते हैं और भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में जिस तरीके से आप लोग डिबेट करवाते हैं, क्यों
मैं दस सेकंड बोलूं।
ठीक है ठीक है।
नहीं बोलेंगे भाई? हमारा लोकतांत्रिक अधिकार है। और भारतीय जनता पार्टी तीन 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 नहीं नहीं आपको नहीं बोलने दीजिए अमिताभ जी, नहीं गलत है भाई, गलत है।
तमजीद अहमद की बात अब आगे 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 आपको तीन मिनट इन इंटरप्टेड दे दिए ना ना अब आगे आप इनकी आवाज बंद कर दीजिए। ये ये अनवरत नहीं बोल सकते। तीन मिनट आपको निर्वाध दिए इसीलिए ताकि कांग्रेस के पास वोट शेयर भले ही कम हो लेकिन उसकी बात पूरी आए, लोकतंत्र यही कहता है। अब कांग्रेस तमजीद भाई ने एक बात कही, उस पर मैं एक टिप्पणी जरूर कर दूं, हमेशा के लिए ये झंझट खत्म हो जाए। केवल तमजीद अहमद का नहीं, तमजीद अहमद जैसा विचार जितने रखते हैं इस अखिल भूमंडल पर, उन सबको स्पष्टीकरण हो जाए। निषाद के संजय निषाद, अपना दल के आशीष और अनुप्रिया, सुभपा के ओम प्रकाश राजभर, इनका बयान ले आओ कि बीस सीट हमें देंगे भाजपा, नहीं तो एक सीट बजा देंगे भाजपा की। अमिताभ अग्निहोत्री बहस कराएगा एक घंटे, बयान ले आओ, थेतराई करके भागने नहीं दूंगा, बयान ले आओ मैं बहस कराऊंगा, बयान ले आओ, ये थेतराई ना करो मेरे साथ। वो दूसरे लोग होंगे जिनके साथ थेतराई करते होगे मित्र ना, मेरे साथ नहीं।
संजय निषाद का बयान दिखाओ ना मुझको कि हम पच्चीस सीट मांग रहे हैं, आपने कहा ना पच्चीस सीट मांग रहे हैं, लाओ बयान, मैं करूंगा बहस।
बात है, भाजपा की बात आ नहीं तो नहीं नहीं आप, आप बोलने देंगे?
अखिलेश नहीं, अभी अब इनकी आवाज नहीं जाएगी। akhilesh yadav जो चीज लिख के दे रहे हैं उस पर बहस नहीं हो। akhilesh yadav ने पहले आपको ग्यारह ग्रांट की, बोले ग्यारह दे दी हमने कांग्रेस को, जाओ मौज करो। फिर akhilesh yadav ने कहा हमने सत्रह दे दी, जाओ मौज करो। इसलिए बहस हो रही है। गजब कर रहे हो आप। मुझे दिखाओ ना, राजभर की चिट्ठी दिखाओ जो राजभर ने जेपी नड्डा को लिखी हो कि पच्चीस सीटें दो नहीं तो आपकी कुर्सी गिरा हिला देंगे। लाओ बयान। ये थेतराई मत करो मेरे साथ ना, ये दूसरी जगह कर सकते हो, यहां नहीं भाई ना। akhilesh yadav ने आपको ग्यारह सीटें दी, हमने चर्चा की। akhilesh yadav ने आपको छह सीटें बढ़ा दी, कृपा की कि चलो भाई दुखी ना हो, सत्रह लड़ लो, तो चर्चा नहीं करें। उत्तर प्रदेश में akhilesh yadav भी हैंडल पकड़े हुए हैं ना, गजब कर रहे हो।